हेलो फ्रेंड्स, आज हम टिक्की चाट की रेसिपी शेयर कर रहे हैं। सफ़ेद मटर को पूरे रात हमने पानी में भिगा लिया था। सुबह इसका पानी निकाल करके कुकर में ऐड करेंगे। इसमें पानी, नमक, हल्दी ऐड करके दो सीटी लगा लेंगे। देखिए मटर अच्छे से गल चुका है। आलू को बॉयल कर लिए हैं, इसका छिलका उतार लिए हैं। आलू को कद्दूकस कर लेंगे। पूरे आलू को कद्दूकस कर लेंगे। कद्दूकस करने से मसाला अच्छे से मिल जाता है आलू में। आलू कद्दूकस हो चुका है। अब इसमें काश्मीरी लाल मिर्च एक चम्मच, काली मिर्च पाउडर आधा चम्मच, चावल का आटा एक चम्मच, अरारोट एक चम्मच ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। एक चम्मच और चावल का आटा और एक चम्मच अरारोट ऐड करेंगे। थोड़ा सा हाथ में तेल लगा करके इसका टिक्की तैयार करेंगे। इसी तरह से पूरे टिक्की को तैयार कर लेना है। तवे पे तेल ऐड करके टिक्की को सेक लेंगे दोनों साइड से। लो फ्लेम पे ही टिक्की को सेकेंगे।
देखिए एक साइड में सेक चुका है, दूसरे साइड में पलट देंगे, दोनों साइड से अच्छे से सेक लेंगे। देखिए टिक्की कितनी क्रिस्पी बना है। आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। तेल गरम हो गया है। इसमें जीरा, राई, हींग ऐड करके कुछ सेकेंड तक भून लेंगे। अब इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। धनिया पाउडर एक चम्मच, जीरा पाउडर, अमचूर पाउडर एक चम्मच, काश्मीरी लाल मिर्च एक चम्मच। अच्छे से मिक्स करेंगे मसाले को। थोड़ा पानी ऐड कर देंगे जिससे मसाला जले ना। हल्दी पाउडर आवश्यकता अनुसार नमक ऐड करेंगे। पहले भी हमने बॉयल करते टाइम मटर में नमक ऐड किया था। देखिए मसाला अच्छे से भून चुका है। अब इसमें बॉयल किए हुए मटर को ऐड करके दो मिनट तक पका लेंगे। अच्छे से चलाते हुए इसको मीडियम फ्लेम पे दो मिनट तक पका लेंगे। नमक इसमें कम है, थोड़ा और नमक ऐड करेंगे। छोला को एक प्लेट में ऐड करेंगे, उस पर टिक्की टिक्की ऐड कर देंगे। उसके ऊपर से एक करछी और छोला ऐड करेंगे।
बारीक कटा हुआ प्याज, हरी मिर्च, बारीक कटा हुआ धनिया, एक चम्मच दही को हमने फेंट लिया था, दही ऐड करेंगे, ग्रीन चटनी, इमली की चटनी, चाट मसाला ऐड करेंगे। देखिए चाट हमारा बनकर रेडी हो गया। वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करें। Thank you.